ही गाइस मैं हूँ अंचली और आप देख रहे हैं हिंगी टेक अचली आज की इस वीडियो में हम कंपाइजन करेंगे वन प्लस एक टी और शाओमी MI10 अल्टरा के बीच और देखेंगे की फोन के कैमरा, प्रफॉर्मेंस, डिस्प्ले, बॉडी, फीचर्स, कम्मुनिकेशन चिप्स और प्राइज़स में कौन विनर है और आखिर में मैं बताऊंगी आपको की मेरे अकॉर्डिंग या कौन सा डिवाइस बेस्ट है तो इस वीडियो को एंट तक जरूर रेखें चलिए, स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं इस कम्मपैशन को फोन के कैमरा से शुरू करते हैं रेर कैमरा से OnePlus 8T में आपको मिलता है कौड कैमरा का सेटप जिसमें है 48MP का वाइड कैमरा 16MP का अल्टरा वाइड कैमरा 5MP का मैक्रो कैमरा और 2MP का डेट सेंसर और MI10 Ultra में भी है कौड कैमरा का सेटप जिसमें है 48MP का वाइड कैमरा 48 और 12MP का टेलिफोटो कैमरा और 20MP का अल्टरा वाइड कैमरा तो यहाँ पर winner है MI10 Ultra, क्योंकि इसमें है Better Camera Sensor बात करते हैं Front Camera की OnePlus 8T में है 16 Megapixel का Wide Camera और MI10 Ultra में है 20 Megapixel का Wide Camera तो यहाँ भी winner है MI10 Ultra, क्योंकि इसमें है 20 Megapixel का Wide Camera अब बात करते हैं Camera के Features की OnePlus 8T में है Dual ADD Flash, HDR और Panorama और MI10 Ultra में है Dual LED Dual Tone Flash, HDR और Panorama तो Dual LED Dual Tone Flash के कारण यहाँ winner है MI10 Ultra और बात करें वीडियो रिकॉर्डिंग की तो OnePlus 8T रिकॉर्ड करता है 4K वीडियो 30 और 60fps पे और 1080p वीडियो 30, 60 और 240fps पे विद ऑटो HDR और जारो लेक्टोने की में स्टबलाजेशन और MI10 Ultra रिकॉर्ड करता है 8K वीडियो 30fps पे 4K वीडियो 30 और 60fps पे और 1080p वीडियो 30, 60, 120, 240 और 960fps पे विद जारो लेक्टोने की में स्टबलाजेशन तो यहाँ पे winner है MI10 Ultra क्योंकि यह रिकॉर्ड करता है 8K वीडियो ही चलिए अब बात करते हैं performance की शुरू करते हैं operating system से OnePlus 8T में आपको मिलता है Android 11 और MI10 Ultra में आपको मिलता है Android 10 तो latest Android की वजह से यहाँ winner है OnePlus 8T और अब बात करते हैं user interface की OnePlus 8T में है Oxygen OS 11 और MI10 Ultra में है MIUI 12 तो मैं यहाँ करती हूँ tie क्योंकि यह आपकी personal choice है कि आपको कौन सा UI पसंद है अब बात करते है प्रोसेसर की दोनों ही devices में आपको मिलता है snapdragon 865 इसलिए यहाँ है tie बात करते है GPU की दोनों ही devices में है Adreno 650 इसलिए यहाँ भी है tie अब बात करते है clock speed की दोनों ही devices की clock speed है 2.84 GHz based on octa core cryo 585 इसलिए यहाँ भी है tie और बात करें RAM की तो वन प्लस 8T में आपको मिलती है 8 और 12 GB RAM option और MI10 Ultra में आपको मिलती है 8 12 और 16 GB RAM option तो ज़्यादा RAM options के कारण यहाँ बिनन है MI10 Ultra अब बात करते हैं storage की वन प्लस 8T में है 128 और 256 GB की storage और MI10 Ultra में है 128, 256 और 512 GB की storage तो यहाँ पे भी ज़्यादा options के कारण विनर है MI10 Ultra और बात करें external storage की तो external storage के लिए दोनों है devices में कोई slot नहीं है इसलिए यहाँ है tie चलिए अब बात करते हैं phone के display की शुरू करते हैं display size से OnePlus 8T में है 6.55 inches की display और MI10 Ultra में है 6.67 inches की display तो larger display के कारण यहाँ बिनर है MI10 Ultra बात करते है screen to body ratio की OnePlus 8T में यह ratio है 87% का और MI10 Ultra में है 89.5% का तो जादर ratio की कारण यहाँ बिनर है MI10 Ultra अब बात करते हैं display resolution की दोनों ही devices में है full HD plus की display इसलिए यहाँ है tie और बात करें display type की तो OnePlus 8T में है full AMOLED display with 120Hz refresh rate and HDR10 plus और MI10 Ultra में है OLED display with 120Hz refresh rate and HDR10 plus तो यहाँ पर बिनर है MI10 Ultra क्योंकि OLED display आपको देगी better experience अब बात करते हैं body की शुरू करते हैं thickness से OnePlus 8T की thickness है 8.4 mm और MI10 Ultra की thickness है 9.5 mm तो thickness कम होने के कारण यहाँ बिनर है OnePlus 8T बात करते हैं weight की OnePlus 8T का weight है 188 grams और MI10 Ultra का weight है 221 grams तो lighter weight के कारण यहाँ winner है OnePlus 8T और बात करें protection की तो दोनों ही devices में है Gorilla Glass 5 की protection इसलिए यहाँ है tie अब बात करते हैं build quality की OnePlus 8T में है glass back और plastic frame और MI10 Ultra में है glass back और aluminium frame तो strong build के कारण यहाँ winner है MI10 Ultra और बात करें SIM की तो SIM की लिए दोनों ही devices में है dual nano SIM slot चलिए अब बात करते है features की शुरू करते हैं fingerprint scanner से दोनों ही devices में आपको मिलता है under display fingerprint scanner इसलिए यहाँ है tie और बात करें sensors की तो OnePlus 8T में है accelerometer zero proximity and compass और MI10 Ultra में है accelerometer zero proximity compass और birometer तो यहाँ पर winner है MI10 Ultra क्योंकि इसमें है birometer भी अब बात करते हैं battery की दोनों ही devices में है 4,500 mAh की battery इसलिए यहाँ है tie और बात करें charging की तो OnePlus 8T में है 65 watts की fast charging और MI10 Ultra में है 120 watts की fast charging तो यहाँ है tie और बात करें headphone jack की तो headphone के लिए दोनों ही devices में कोई jack नहीं है इसलिए यहाँ भी है tie और अब बात करते है communications की शुरू करते है wireless LAN से OnePlus 8T में है dual band Wi-Fi, Wi-Fi Direct, DLNA and hotspot और MI10 Ultra में है dual band Wi-Fi, Wi-Fi Direct and hotspot तो यहाँ winner है OnePlus 8T क्योंकि इसमें आपको मिलता है DLNA का extra chip बात करते है Bluetooth की दोनों ही devices में आता है 5.1 generation का Bluetooth with aptX HD तो यहाँ पे है tie अब बात करते है GPS chips की OnePlus 8T में है dual band AGPS, GLONES, BDS, GALILEO और SBAS और MI10 Ultra में है dual band AGPS, GLONES, BDS, GALILEO और QZSS तो यहाँ पे है tie और बात करें USB की तो OnePlus 8T में है 3.1 generation का type C reversible connector with OTG support और MI10 Ultra में है second generation का type C reversible connector with OTG support तो यहाँ winner है OnePlus 8T क्योंकि इसमें है new generation का USB और अब आखिर में बात करते हैं दोनों फोन के prices की इंटरनेशनल मार्केट में OnePlus 8T का प्राइज है 540 US डॉलर और MI10 Ultra का प्राइज है 1000 US डॉलर और इंडियन मार्केट में OnePlus 8T का प्राइज है 43,000 रुपीज और MI10 Ultra का प्राइज है 58,000 रुपीज तो अब सबसे आखिर में बारी है इस वीडियो के conclusion की तो यहाँ camera में winner है MI10 Ultra, performance में winner है MI10 Ultra, display में winner है MI10 Ultra, body segment में winner है OnePlus 8T, features में winner है MI10 Ultra, communications में winner है OnePlus 8T, और price में winner है MI10 Ultra तो अभी आपको डिसाइड करना है कि आपको इन तोरो डिवाइस में से कौन सा डिवाइस अच्छा लगा और मुझे भी comments में जरूर बताएं So thank you guys for watching this video, अगर आपको हमारा content अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करें और प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें अगर आप इस वीडियो को देख रही है Facebook पे तो हमारे Hindi Tech HD पेज को जरूर लाइक करें और अगर आप मुझे Instagram पे follow करना जाते हैं तो मेरी idea स्क्रीन पे मैं हूँ अंजली मैं मिलती हूँ आपसे अपनी next वीडियो में तब तक के रिए बाई